नमस्कार बूपएनदर पांड़े हिंदी चैलल में आप सब का हर्दिक स्वागत करता हूं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रतेक वीडियो के अब्डेट्स आपको मिलते रहें पाश्चात्य कावे शास्त्र के अंतरगत आज हम अध्यन करेंगे प्लेटो के प्रत्य सिधान का इसे प्लेटो का प्रत्य वाद भी कह जाता है और कहीं कहीं प्लेटो के आकार का सिधान भी कहा जाता है अंग्रेजी में इसे कहते हैं प्लेटो स्थीरी आप आडियलिजम तो पाश्चात्य का आए सहास्त्र वास्ता में छात्रों को बहुत कठीन लगता है लेकिन वास्ता में बहुत ही रोचक और सरल विशा है और इसमें मेरी गहरी रूची है तो मैं आशक करता हूँ कि आप शुरू से अंत तक इससे जरूर देखेंगे और देखने के बाद आप के मन में किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं रहेगा कि मैं इसे बहुत ही सरल शब्दों में इस्फष्ट करने वाला हूँ इसलिए अंत तक मेरे साथ जरूर बने रहे हैं आये देखते हैं कि प्रत्य का प्रत्य का आर्थ होता है विचार अथवा आइडिया प्रत्य का क् सुक्रात नाम के जो महान दारसनिक हुए हैं युनान में उनके शिष्य थे और वे अरस्तु के गुरू थे और इनका जन्म हुआ था 427 इसापूर में अब नित्ती हुई थी 347 इसापूर में कुछ किताबों में कुछ अलग-अलग भी मिलता है लेकिन जहां से मैंने लिया है उनका जन्म में जब हुआ उस समय युनान जो एथेन से वा पराजित हो चुका था किसी अन्यर राध्याथवा-राष्ट का उन पर अदिकार हो चुका तो उसमय जो एथेंस जब पराडित हो गया था तो चारों और अध्यात्मिक मुल्यों का विनास हो गया था और हर जगा औसरवादिता हावी थी विश्वास घात का माहौल था और ऐसे समय में अधिकांस लोग ऐसे थे जो दास थे और जिनकी जो पीड़ा थी बहुत ही गहरी थी जैसे जब भारत परतंद्र था तो भारत की जो इस्थिती थी लगबग वैसी इस्थिती उस समय युनान की थी और आपको मालूम है कि जब भारत परतंद्र था तो बहुत सारे महापुरुष पैदा हुए थे उस समय मतलब ठीक इसी प्रकार युनान में भी जब लोगों को यह लगने लगा कि इस राष्ट के निर्मार में हमने अपना तैनमंधन सब लगा दिया है इसके बावजूद भी हमको समाने से नागरीक अधिकार नहीं मिल पा रहे हैं जीवन का जो अधिकार है समाने जो नागरीकों का जो अधिकार होता अपने राष्ट में उन अधिकारों से वे वज्जित हो चुके थे और पड़्यातंत्र वहाँ पर सही धंग से लागू नहीं हो पाई थी और वहाँ जो व्यापारियों का बोल बाला था और कुछ कुलीन व्यक्तिते थे कुलीन व्यक्तिते जो उच घराने से सम्मन्द रखते थे उनका ही पुरे राष्ट पर कप जा था इसलिए अधिकांस विद्वानों का यह मानना है कि प्लेटो जो एक आदर्स वादी विचारक है जो प्रत्यवादी विचारक है उनकी जो प्रतिक्रिया है उनका जो आदर्स वाद है और जो आदर्स गंडाज्य की स्थापना के समन में उन्हें अपने रिपब्लिक नाम ग्रंत में जो वर्णन किया है वह मुख रुप से उसमें जो समाजिक माहौल था उसी पतन की प्रक्रिया का परणाम था यह आप समझ गया होंगे कि मतलब प्लेटो का जो आदर्स वाद है वह है आदर्स गंडाज्य की स्थापना का उनका स्वापना है जिसमें कवियों के लिए कोई जगा नी है वास्ता में प्लेटो ने कावे और कला को नैतिक्ता के अधार पर और उसके आदर्शों के अधार पर उन मुल्यों के अधार पर जो समाज को उचा उठाते हैं लोगों की सोच को उचा उचा उठाते हैं या कला अत्वा कावे की उपयोगिता क्या है इस द्रिष्टी कौन से देखा लेकिन कला अत्वा कावे की जो आलोचना के मापदंड होते हैं जो सौंदर ये शास्तिरी मापदंड होते हैं उनके अधार पर उन्होंने कावे और कला की समिच्छा नहीं की तो यह उनका यह कमी ह प्लेटों की मूल दिष्टी क्या थी? आत्मवदी थी, सब्जेक्टी थी. अब आत्मवद क्या होता है? आत्मवद मतलब आत्मा और परमात्मा के समन्द में अध्यान करना. अथवा केवल आत्मा को ही अविनाशी और अक्छूणा और अखंड मानना, माके चीज़ों को नस् या प्रत्यवादी थी, प्रत्यवाद एडलिश मतलब जो विचार है, वही सत्य है, वही अखंड है. और उनके मत्से यह जो विस्व है और यह जो हमारा जो दिष्टी कोचर जगत है, जिस संसार में हम रहते हैं, वह वास्तों में परमात्मा का जो विचार है, परमात्मा क बाहरी संसार में हम जो कुछ देखते हैं वो अमूर्थ प्रत्य प्रत्य मतलवता विचार या आइडिया का मूर्थ अनुकरण मात्र है वास्तो में इस संसार को बनाने का आइडिया किसके पास है इस्वर के पास है और उस idea के आधार पर क्या है, इस संसार की रचना हुए, तो यह जो संसार है यह क्या है, उस idea का अनुकरण है इसे आप ऐसे समझ सकते हैं, जैसे आप घर बनवा रहे हैं, आर्की टेक्ट ने आपको नक्सा बना कर दे दिया तो आर्किटेक्ट क्या हो गया? इस्वर हो गया क्योंको उसने नक्सा बना कर दे दिया और उसने उसको दे दिया ठेकेदार को अब ठेकेदार उस नक्सा के अधार पर आपको मकान बना कर दे देता है तो वह उसका अनुकरण करता है तो ठीक इसी प्रकार की बात है अब यह जो कवीता है कावे के समध में उन्हें विचार बेखते किया है कवीता बाहरी संसार से समागरी ग्रहन करती है और इस समागरी को संसोधित और संपाधित करके हमारे समक्ष प्रस्तूत करती है इसलिए वा अनुकरण का अनुकरण होने के काण समान्य रूप से ग्रहन नहीं की जा सकती ग्रहन करने योगे नहीं है इसे आप ऐसे समझे जो इस्वर है इस्वर की विचारों के आधार पर इस स्रिष्टी की रचना हुई कहीं नदी भारे हैं सुनदर प्राकृतिक द्रिषिय है अच्छे अच्छी बाते हैं उनकों देख कर कभी कवीता लिखता है तो वास्तों में वह नकल का नकल करता है क्योकि यह जो स्रिष्टी है स्रिष्टी को जो विचार है उसके जन में जाता है इस्वर अगर कविता लिखता है तो यह नकल का नकल है अथ्वा अनुकरण का अनुकरण है इसे आप इस तरह भी समझ सकते हैं जैसे आपके पास कोई किताब है आपके पास और इंगल किताब है अचारे रामचंदर शुकल की आपका मित्रा एक दिन आपके घर आता है बोलता है भाई बोलेगा भाई औरिंज्यों किताब तो नहीं है लेकिन मेरे पास फोटोपि जरूर है तो बोलेगा इस फोटोकापि से ही फोटोकापि करा लेता हूं मैं अब यह तीसरी कॉपी है यह इस प्रकार जो विचार है उसका मुर्थ रूप क्या होता है प्रकृति होता है यह संसार होता है और यह संसार को देखकर कोई कवी कविता लिखता है यह चित्रकार चित्रकारी करता है तो वह सत्य से तीन गुणा दूर हो जाता है अर्थात्वा फोटोकापी का फोटोकापी करवा लेता है अब आप समझ यह होंगे मैं कहना क्या चाहता हूं बहुत इसरल शब्दों मैंने आपको समझा दिया है इसके बाद यह कोई डाउट है तो आप कमेंड बाक्स में कमेंड लिख कर मुझसे पूछ सकते हैं प्लेटो के मत से कविता में क्या नहीं होता कविता में कोई वेग्यानिक्ता नहीं होती कोई तरक सिध्धता नहीं होती और गहरी मानवी समाधिक्ता का भाव होता है उनका कहाना है कोई कभी जब कविता लिखता है तो वो भावुक होकर भावावेश में उन्मात के छोड़ों में कविता लिखता है अर्थात कविता में तरक और बुद्धी की भूमिका दुलकुल लगण होती है सिर्फ भावों की भूमिका होती है और उसमें किसी का कोई उत्थान नहीं होता समाजिक उत्थान नहीं होता कविता नयतिक नहीं होती है अर्थात प्लेटों के जो संपूर्ण चिंतन का जो आधार है वो दो बातों पर टिका हुआ है एक तो है नयतिकता और दूसरा है आदर्स राज्य का निर्माण और उनके कला संबन्दी उनने जो भी विचार व्यक्त किया है उसमें आदर्स नागरिक के निर्माण के चिंता को ही उसके समन्द में जो चिंता है उसको ही व्यक्त करते है अर्थात प्लेटों का यकाना है कि कला अथ्वा कावय ऐसा होना चाहिए जो लोगों की नैतिकता में विद्धी करे उनका उठ्थान करे समाज के लिए उपयोगी हो ललिट कलाओं का प्रसंगाने पर कभी कभी प्लेटों क्या करते है व्यक्तित्त के निर्माण के लिए संगीत की आशक्ता पर जरूर भल देते हैं अत्वा उसके महत्यों को स्पिकार करते है किन्तु इस प्रकार को जो विचार है या भी इनके केंदरी चिंतन का मुद्दा नहीं है अब ललित कला के अंतरगत क्या किया आते हैं? जो निर्थ है, संगीत है, चितरकारी है, ये सारी चीज़ें आती हैं ललित कला के अंतरगत माई मेसिस अर्थात अनुकराण सद्द का प्रयोग, उन्होंने बताया कि मैं ठीक है इस सद्द का मैं प्रयोग करौँ लेकि यह परंपरा से प्राप्त है, मतलग जो अनुकराण सद्द है जिसे प्लेटों माई मेसिस करते हैं, वे इस शब्द के जन्मद आता नहीं है, इस इस शब्द को उन्हें परंपरा से प्राप्त हुआ यह शब्द है यह शब्द उन्हें परंपरा से प्राप्त हुआ है लेकिन इसके बावद्यूद्धी उन्होंने यह बताया है कि अनुकरण का क्या विशय होना चाहिए और कला के लिए क्या अनुकरणी है और अनुकरण का क्या संबन्ध है इसके व्याख्या करिए विचार जगत क्या है विचार जगत हुआ है जो परमात्मा के मन में विद्यमान है जिसके जन्मदाता परमात्मा है और यह विचार जगत ही यह आइडिया ही परमसत्य है अक्छुन है अक्छुन है नित्य है अरस्वर है, हमेशा विद्यमान रहने वाला है और इस विचार जगत के आधार पर यह जो गोचर जगत है जिस जगत में हम रहते हैं जो हम चारों और जो वस्तू देखते हैं यह इसी के आधार पर निर्मित है विचार जगत के आधार पर इस वास्तिक जगत और कला जगत के बीच क्या संबन्द है तो वास्तिक जगत का अनुकरण कोन करता है कला जगत करता है विचार का जो जगत है इसका अनुकरण करता है वास्तिक जगत और वास्तिक जगत का अनुकरण करता है कला जगत तो इस प्रकारिनों ने इसको समझने क प्रत्य सिद्धान या प्रत्य वाद से क्या तात्पर है इसको हम समझने का प्रयास करेंगे। इसको एक सीरे से नकार देते थे तो उन्होंने कावय को भी नकार दिया था और इसका प्रभाव पड़ा प्लेटो पर उनको लगा कि यह कविता है कावय पुरी तरह से फालतू है त्योंकि इसमें तर्क और बुद्धी का कोई स्थान नहीं है सिर्फ भावों कोई स्थान है और जो कवी होता है वह उन्मात की दशा में कविता लिखता है पागलपन की दशा में कविता लिखता है बहुत भावुक होकर कविता लिखता है जिसमें तर्क और बुद्धी का कोई स्थान नहीं होता सिर्फ भावनाओं में भाकर वह कविता लिखता चला जाता है और जो जो प्लेटों हैं, वे सुभाव और संस्कार से तो कभी थे लेकिन शिख्षा और परिस्तिति के कारण। वो दार्शणी को गए क्योंकि उनको शिख्षा किस से मिली थी? सुकराद से मिली थी कभी वे कावे और दर्शन के पुराने विबात को याद दिलते हैं पहले भी बात चलता था कावे अच्छा है कि दर्सन अच्छा है और कभी वे कावे को इस्वर की प्रेना मान कर कभी उसकी प्रशनसा भी करते हैं लेकिन वास्तों में आज हम जिस प्लेटों का इसमरण करते हैं उस प्लेटों को हम जानते हैं कावे के गुरुदुने ने बहुत सारे आरोप लगाये हैं आच्छेप लगाये हैं और इस पकर के दारसनिक आचारे हैं तो आज जब हम प्लेटों को याद करते हैं तो एक ऐसे विचारक के रूप में ऐसे दारसनिक के रूप में याद करते है जिन्होंने कावे पर और कवियों पर बहुत ज्यादा आरोप लगाया है आच्शेप लगाया है उनके मत से कावे कीन दो कारणों से अगराय है वो कौन से दो कारण है जिनके कावे को स्विकार नहीं कर सकते एक आदर्स समाज में, एक आदर्स गनराज में, किसी कवी और कुसकी कवीता का कोई स्थान नहीं है, उसके दो कारण है, पहला तो है दर्शन और दूसरा है प्रयोजन, प्रयोजन मतलब बता है उद्देश श्यत्वा उप्योग, तो वास्तवे जो प्लेटू हैं, वे मुलत अथवा आइडिया ही परमसत्य है, वह नित्य है, एक है, अखंड है, और इस्वर ही उसका सर्जा क्या निर्माता है, मतलब जो विचार है, उसके जन्वदाता कोन है, इस्वर है, उसके निर्माता अथवा स्रष्टा कोन है, इस्वर है, इसलिए जो विचार है, वह परमसत नित्य जो कभी समापत नहीं होता जो अखंड है और यह जो द्रिसिमान वस्तु जगत है यह प् Pattyyae का ही अनुकरण है और जिस संसार में हम रहते हैं जिस संसार को हम देखते है वह वास्तों में इस विचार कही अनुकरण है अथ्वा नकल है अथ्वा इमिटेशन है नकल का नकल करता है अनुकरण का अनुकरण करता है इसी प्रकार को चित्रकार है वह द्रिस्यमान जगत को देखकर उसका चित्र बना देता है तो वह यह अनुकरण का अनुकरण करता है तो इस क्रम में कला तीसरे इस्थान पर है कला से यहां सम्मन्द है जो ललीत कला है कला म उसके अभाश या प्रतिविम या वस्तू जगत का है तो इसमें 1st Polition किसका है सब से महत्पून कौन है वीचार है क्योंकि वीचार के जन्मदागा ताइश्वर हैं दूसरे इस्थान पर ये वस्तू जगत है जिसमें हम रहते हैं और चितरकारी की जाती है जो कला है वो वास्ता में इस वस्तु जगत का प्रतिभीम है वस्तु जगत के प्रतिभीम कला जगत का तीसरा इस्तान है इसलिए जो परमसत्यत वो आइडिया है से कला का तीरा अलगाव है थ्राइस रिमूर्ड है और अनुकरान का अनुकरान होने के का पुरी तरह से जूट है, पुरी तरह से मिथ्या है, इस प्रकार प्लेटों के शब्दों में कविता अत्वा कला सत्य से तीन गुना दूर है, अंग्रेजी में लिखा है, थ्राइस रिमूर्ड फ्राम हे रिलेटी होती है, तो इस प्रकार जो कला जगत है, अत्वा जो कला है, जो काव्य है वह सत्य से तीन गुणा दूर है कोई कि वह अनुकरण का अनुकरण है तो इस पकार इस सद्धान्तिक कतन को प्रेटो अपने उदाहार द्वारा इसपस्ट करते हैं और उनका कहाना है कि प्रत्य एक वस्तु का एक नित्य अथ्वा पर्मानेंट रूप होता है यह प्रत्य विचार के रूप में नहीत होता है वास्ता में जब हम कोई वस्तु का निर्माण करते हैं तो इस वस्तु को जो विचार होता है उसके जिन्मदाता है इस्वर कौन है इस्वर है प्लेटो के अंसार और इसको इस्पुष्ट करने के लिए प्लेटो ने पलंग का उदाहर दिया एक पलंग का उदाहर दिया उन्होंने कि यह जो पलंग बनाने का जो आइडिया या विचार है तो इस आइडिया के जन्मदाता कौन है इस्वर है इस आइड पलंग ऐसे बनता है उनके वह नक्सा दिया और उस नक्सा के अधार पर बढ़ई ने क्या बना दिया पलंग मना दिया तो यह सत्य से यह अनुकरण हो गया और इस पलंग को देखकर कोई चित्रकार पलंग का चित्र बनाता है तो और अनुकरण का अनुकरण करता है तो यह मै पलंग को देखका चितरकार पलंग का चितर बनाता है तो वह अनुकरण का अनुकरण करता है इसलिए यह सत्य से तीन गुणा दूर है तो इस प्रकार तीन पलंग हुए एक तो वह पलंग जिसका नेमार इस्वर करता है तो यह पलंग का विचार है अर्दात पलंग का आइड तो इस प्रकार मूल बात या है कि वस्त वत्वा प्रत्य है आइडिया में ही रुपाहित रूप दिया गया होता है फिर उसका अनुकरण का निल्माता उसे ठोस आकार देता है या मुर्त रूप देता है तो वास्तो में जो आइडिया कहां से आया विचार और विचार को मुर जो आकार है, वह नकल होता है, और इसलिए यद् resumes, से दुगने दूरी-पर होता है, या yaphartha के गार उसका इस्तान दूशरे position पर होता है, और इसलिए क्ला कार है, चितरकारे क्या करता है, जो कभी होता है शब्दों के माध्यम से उसको मुर्त रूप देता है अत्वा चित्रकार है चित्रों के माध्यम से मुर्त रूप देता है या फिर जो मुर्तिकार है वह पत्थरों को उसके माध्यम से वा चिनी है थोड़े के माध्यम से उसको मुर्त रूप देता है तो इस इसलिए प्लेटों कहते हैं कि जो कला है जो ललित कला है अथ्वा जो कला है वह नकल की नकल है अथ्वा अनुकरण का अनुकरण है अथ्वा छाया की छाया है प्रतिबिम में का प्रतिबिम है अर्थात पुरी तरह से नकल या मिथ्या है जैसे कि फोटो कापी से फोटो कापी प्लेटों को यह कहना है कि यह जो संसार है युद्रि सिमान संसार है जिसको हम अभी इंद्रियों के माध्यम से देखते हैं मासूस करते हैं अपनी आखों से हम देखते हैं अपनी इंद्रियों के माध्यम से उसे चू कर मासूस करते हैं हाथों से तो वास्तों में यह वास्ति में जो संसार है वह इस्वर उसके जन्मदाता है उनके मन में यह विद्यमान होता है तो वास्तिक जो संसार है वास्ता में इस्वर के मन में विद्यमान है वही अखंड है वही शास्वत है वही अक्छोन है और उनकी दिश्टी में यह पुरा संसार ही जगत पुरा जो संसार ह जो पुरा जगत है यह मित्या है और विचार के रूप में जो जगत विद्धिमान है इस्वर के दिमाग में इस्वर के मन में वही परम सत्य है और यह संसार असत्य है अब इस ब्रह्म से हम सब ग्रस्त हैं इस दुनिया को हम समझते हैं कि यह दुनिया ही सत्य है इसके उन्होंने एक उदाहन के माध्यम से समझाया है जैसे कि एक व्यक्ति की कलपना करिए जो एक गुफा की और मुँख करके बैठा हुआ है एक गुफा है जिसके सामने की दिवार गुफा के द्वार पर बैठा हुआ है और सामने उसे दिवार दिखाई दे रहा है गुफा का और उसके पीछे पीट के पीछे पुरी संसारिक गतिधियां चल रही है लोग आ रहे हैं जा रहे हैं अपना अपना काम कर रहे हैं और लोगों की जो गतिधियां बाहर चल रही है उनकी जो परचाई है वह सामने गुफा के सामने जो दिवार है वहाँ पर उनकी परचाई दिखाई दे रही है तो ये गुफा के सामने जो बैठा हुआ व्यक्तिय है वह समझता है कि ये परचाई ही सत्य है बलकि वास्त में वह परचाई बस है जो की मित्या है जो की जूट है लेकिन वह भ्रहमवस उस चाया को यह वास्तिता समझ बैठता है और कभी भी उसे यह संदेज नहीं होता कि वास्तमे वह चाया को देखकर वह सत्य समझ रहा है जबकि जिवन भर वह इसी भ्रहम में रहता है यह दरान आपको परिच्छा में ए विपढ़ता है उसके बारे में यह उन्हें पृती ना उनके बारे में से पता नहीं तो दृषिमान जगत जो भ्राम है जो इसीवाpose कर प्रतिया यह वा सत्य समझ तोफोक लीज अरिस्टोफोनिक जैसे नाटक करों के नाटक भी अपवाद नहीं है। मतब पुराने जो बड़े बड़े राइटर हुए हैं, उनके नाटक भी इसी मिठ्या तत्तों से परिचालित होते हैं। अर्थात, इनकी लिखी वी जो क्रीतियां हैं, इनको पढ़ने से, देखने से, अथ्वा सुनने से, अच्छे नागरिकों का निमार नहीं हो पाता। जो कि आदर्स राजय के लिए जवरु है कि वहां के नागरिक भी अच्छे हैं, वहां के नागरिक नैतिक हों, आदर्स वादियों, लेकिन इन रचनाओं को पढ़ने से उनके मन में कोई नैतिकता जन्म नहीं लेती, नैतिकता वादी आग्रावों से प्रहिधो कर पेटो काविय और कला हमेशा नैतिक होनी चाहिए, उससे नैतिकता में वृदी होने चाहिए लोगों कोई, तो इस प्रकार उन्हेंने कुछ तरक दिया है काविया और कला के विरुध, उसकी निंदा करते हैं, पहला उन्हेंने कहा है होमर के महा कावियों, इलियाड और ओडीसी मे उनमें देवत्व कहां है और देवत्व नहीं है तो मनुष्यों के उन्नेयन में सायक नहीं हो सकते अर्थाथ इलियड और ODC में होमर ने घिन देवताओ का वर्णन क्या है उनमें देवत्व जैसा कुछ नहीं है तो इनको पढ़ने अत्वा देखने अत्वा सुनने पर लोगों में कोई देवत्तो का नियमार नहीं होगा, इसलिए लोगों के उन्नेयन में, उनके उत्थान में साहक नहीं होंगे। इसी प्रकर हुमर और हैसी और नायम के दो बड़े poet हुए हैं इनके कावे में प्राय ऐसे ऐसे इस्थान आते हैं ऐसे ऐसे पंक्तियां आती हैं जो पठख को वीर और साहसी के बजाए दुर्बल और कायार बना देती हैं लोगों को भावुक बना देती है कावे तो ऐसा होना चाहिए जो नवयुकों में सोरे की भावना भरे उनके चरित्र का निमार करें और नमित्यु के लिए तयार किया करें मदब जो भावुक जो कवीता है जिसको पढ़कर लोग बहुत भावुक हो जाते हैं रोने लगते हैं एमोसनल हो जाते हैं ऐसी कवीताओं को वो नकार देते हैं एक सिरे से उनका कहना है कवीता ऐसी होनी चाहिए जो लोगों में नवयूकों में देश भक्ती की भावना भ़रे ताकि वो देश के लिए अपना सर्वस निच्छावर करने के लिए तयार हो जाएं वो उनके चरित करनी माल करें और मृत्य की लालसा के लिए अपने राष्ट के लिए अपने जीवन का बलदान देने के लिए जो उन्हें तयार करे इसलिए लेटों का जो प्रसिद्ध कतन है वा है दास्तता मृत्य से भी बुरी चीज़ है जो रिपब्लिक में ने कहा है दास्तता मृत्य से भी बुरी चीज़ है क्योंकि इनका जो समय है उस समय जो एथेंस है तो युनान है वह किसी का दास था अर्था किसी का गुलाम था गुलाम राष्ट प्राय कभी भोग और विलास की कामना से भर कर आवेश पूर्ण कामुकता पूर्ण भावों के सिष्टी करते हैं इससे सुधता और सहयम में बाधा परती है तथा चरि usta गुलं जैसी स्थितिवे में अब भावों में भग कर लिखना चालु करता है अब है इसकी दसा में उनमात की दास समय तो इससे क्या होता है हमारी कामुक भाव लुगों की जो को मलबुद दीवा ले जो पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अभी जैसे आप देख रहे होंगे, क्या बहुत है, इंस्टाग्राम में आप रिल्स देखते होंगे, यूटूब में रिल्स देखते होंगे, तो अभी इंस्टाग्राम में आप जो रिल्स देखते होंगे, तो उनके लाखों फालवर्स होते हैं, और अभी आप देख रहे ह तो प्लेटो जो है आदर सवाल से परिचालीत है और यदि मेरी बात आपको दिल को चुगए होगी तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि मैं बहुत हाई क्वालिटी का प्रीमियम कंटेंट आप लोगों के लेकर आता हूं और बहुत मेहनत करता हूं और मेरा वादा है कि मैं जो भी कंटेंट आपको पढ़ाऊंगा आपको समझ में जरूर आएगा यदि आप शुरू से अंतर तक देखते हैं तो प्राया मैं आपको PDF नोड़ भी उपलब्द कराता हूं तो यदि मेरी यह बात आपको समझ में आ गई होगी मुझे विश्वास है कि आप इस लेक्चर को देखने के बाद मेरा चैनल सब्सक्राइब करके ही जाएंगे धन्यवाद तो उनका काना क्या है कि जो कॉमेडी के जो राइटर होते हैं तो कमेडी में कैसे होते हैं लोगों को हासाना है आप किसी भी लिवल पर जाके हासाना है मस्खरारा वहां पर रहेंगे और ऐसे लोग भी जाकर जो रंगेशाला में जाकर हुलत अब जाकर वहां तृखात यह होता है कि एसे जो नाटक करोते हैं वह और ऑदात भाहूं से सब्लाइम से से बहुत ही दूर होते हैं, मतलब जो अच्छे विचार है उनका प्रोसान नहीं देते हैं, उनका वणन नहीं करते हैं, इससे समाज में क्या है, ओचे भावों, घटिया भावों का वर्चस बढ़ जाता है, उनका बढ़ावा मिल जाता है, छटवा है, काव या नाटक की अंत कविता लिखना शुरू करता है, तो वह आस्ता में उन मात की अस्ता में होता है, और जो कावे की जो देवी होती है, जिसे वो म्यूज करते हैं, जैसे हिंदुस्तान में हम कहते हैं, मात सरस्वती की प्रयाना से कविता लिखी जाती है, तो ऐसे ही, उनका माना था जो म्यू वह नहीं होता, मतलब वहाँ बुद्धी और हिदे में कोई संतुलन नहीं होता सिर्फ वह भावु खोकर लिखता है इसलिए क्या ऐसी कला उदात कला नहीं हो सकती ऐसा काव्य अथवा ऐसी कला उदात नहीं हो सकती, सबलाम नहीं हो सकती फ्रिश्ट नहीं हो सकती है फिर भाव मुला खोने से कला भाव के उद्धित कर पाती है तरक को नहीं चुकि यह जो कविता है वह भाव पर आधारित है क्योंकि कविने भाव को कर लिखा यह तो I initial वह वहां बहम़ा चैसे तरक को नहीं बुध्धि को नहीं तब यह होता है कि काव्य मनोवेगों का पोशन और सिंचन करता है अर्थात poetry fits and what is the emotions मतब कविता क्या करती है सिर्फ हमारे भावों को जगा पाती है भावों का ही पोशन और सिंचन कर पाती है तरकर बुद्धी को नहीं इसी का दुस्पर नाम यह होता है कि जो काव्य होता है वह सत्य और शिव से दूर हो जाता है जैसे भारती संस्कृती में सत्यम शिवम सुंद्रम की अधारणा है तो यही कारण कि काव्य में न तो सत्य आ पाता है क्योंकि काव्य तरकर बुद्धी पर अधारित नहीं और जोची तरकर बुद्धी पर अधारित नहीं है कियों इमोसंस और भावना पर अधारित है, कल्पना पर अधारित है वह सत्य कैसे हो सकती है और शीव से भी दूर हो जाता है शीव का ताथ पर है कल्याण कारी तो ऐसी कविटा न तो इसमें सच्चाई है और नई यह लोगों के लिए कल्यान कारी है तो वास्तों मैं कविता को दो तरह से देख रहे हैं कि कविता सच्ची भी होनी चाहिए उसमें सत्य भी होना चाहिए और वा लोगों के लिए कल्यान कारी भी होना चाहिए कावय में प्राय अन्योक्ती की रचना होती है बालकों में अन्योक्ती तथा या थार्त में भेड़ कर सके इसलिए बच्चों के सामने शुद्द और नैतिक विचारों की कहानिया आने चाहिए असत्य और अनैतिक कल्पनाओं से पिरबित नहीं तो इसको आप इस सुदारान से समझ सकते हैं कि कावे ऐसा होना चाहिए कि लोगों की नेतिकता में विधिकरें जैसे महाभारत जो महा कावे उसमें आप पढ़ते होंगे जो माता कुंति है वह अपने पहले बच्चे को अर्थात कारणा को नदी में बहादेती है क्योंकि वह कुमारी मां होती है तो इस प्रकार समाधिक द्रिश्ट्रिकोंड से जो बच्चा वा आबयत कहा जाएगा, क्योंकि वह कुमारी मा का बच्चा है, तो यह इस टाइट की बातों का हम चित्रन करते हैं कावे में, तो बच्चों के मन में गलत प्रभाव पढ़ता है, कि यह ज़िसलिए, तो इस तरह है, तो इसलिए, हमको कावे में अच्छे विचारों को कर यह सिर्फ उधारन के मैं आपको बता रहा हूं इसको आप किसी धार्मी को उससे जोड़ कर न देखे हैं तो हमको ऐसी कहानियाल बच्चों के सामने लेकर आने चाहिए कावे में जो क्या हो नैतिक हो और में नैतिकता की विद्धी करें उनमें कुछ गुड़ दबाए गुड़ की विद्धी करें और नियुक्ति वह यह कि दूसरे के मादिन से को दूसरी बात को सम्झाना एक अलंक पागल बैखती है और कावे देवी मूज द्वारा अंतर प्रेइट होकर रचना करता है तो इस पकार जो प्लेटों हैं वे कावे और नाटक की आलोचना साहित्य से इतर माप दंड़ों के अधार पर करते हैं साहित्य साहित्य मतलब जो नैतिकता है या पि जो आधर नाटक कावे जो प्रक्रिया इस्वरी उनमाद है मतलब वह बिलकुल वह बिलकुल वह हो जाता है किसी दूसरी शक्ती के दिकार में पागलपन की दसा में आजाता है hypnotize हो जाता है hypnotize वाले इस्तिति में जाता है इस्वरी उन्माद है और उसी उन्माद की दर्शा में जब उसे कोई हो सवासनी रता वा कविता लिग देता है और इसकी प्रहना कहां से मिलती है कावे देवी अत्वा म्यूज से मिलती है जिसे हम भार्ती संस्क्रि writing में मा सर्फसती करते हैं तो इनी के प्यानास यह कविता की रचना करता है प्लेटो बार बार इस बात की और संक्रित करते हैं कि साहित में मनुष्य के नैतिक पक्ष को संपन, समृरीद और संतुष्ठ करने के शक्ती होनी चाहिए तो वे इस द्रिष्टी कोण से कविता को देखते हैं इस प्रकार जो प्नेटों का जो द्रिष्टी कोण है वह केवल नेतिकतावादी ही नहीं है बलकि उप्योगितावादी भी है उनकी द्रिष्टी में सुंदर भई है जो सत्य और सिलसे संपन्न है इस प्रकार कावे और कला को देखने की जो उनकी दिश्टी है वह न क्यों ने थिकतावादी है बलकि उप्योगतावादी भी है अर्थात कावे क्यों सुंदर ही नहीं होना चाहिए बलकि वह सत्य पर भी अधारित होना चाहिए और उसमें शीव अर्थात रोगों के कल्याण करने की भावना भी नहीत होनी चाहिए प्लेटो ने कावे प्रक्रिती और कावे सिजन की प्रक्रिया के साथ साथ कावे के प्रभापर भी घराई से विचार किया और रिपब्लिक के दस्वे ध्या में वे कहते हैं कि कविता को सत्य का निम्नेतर इस्तर का चित्र या वनान मानते हैं वहीं दूसरी ओर वे कविता को आत्मा के अदम भाग से संब्ध कर देते हैं अर्था जो कविता के प्रती उनका विचार बहुत अच्छे नहीं है वे कहते हैं जो कविता का संब्ध होता है वो हमारे जो अस्तित्व है उसके अदम भाग से होता है घटिया भाग से होता है सुद्ध भाग से नहीं बलकि असुद्ध भाग से उसका सम्मन होता है उनके विचार से माना की आत्मा की प्रकृती दोहरी प्रकृती के होती है माना की जो प्रकृति है उसके दो भाग होते हैं जिसका प्रतम भाग हम उत्तम भाग करते हैं उत्तम भाग का सम्मंध होता है किस से बुद्धी से और जो अदम भाग है उसमें क्या क्या होते हैं शोक क्रोध आधे मनोविकार होते हैं मतलब उन्होंने कहा है कि जो माना की आत्मा है वो दो भागा में भाज़त होती है शुद्ध भाग में उत्तम भाग में जिसमें बुद्धी का वर्चस्तु रहता है और अदम भाग में शोक क्रोधादी मनोविकार होते हैं फिलिंग्स होते हैं इसलिए कावे का प्रभाव आत्मा के निम्न इस्तर से समंदित होता है, और जो कावे का जो समंद होता है, वो हमारी आत्मा के निम्न वाले इस्तर से होती है, अदम भाग से होती है, अब प्लेटों के प्लेटों का क्या गाना है? अनुकराण धर्मी कभी का उद्देश लोगपृता प्राप्त करना होता है किन्तों लोगपृती होने के लिए वह आत्मा के बहुत धीक पक्ष को संचालित और प्रभावित करके अपने पाठकों को प्रसंद नहीं करता है बल्कि वह क्या करता है हमारे feelings और emotions को जगा देता है बढ़ावा देता है अर्था जो कभी होता है वह किसी का अनुकरण करता है और वह आस्तम उसको उद्देश क्या होता है बहुत लोगपृती होना होता है और लोगपृती होने के लिए वह बुद्धी के मध्यम से तरके के मध्यम से लोगपृती नहीं होना चाहता है बलकि हमारी भावनाओं को भढ़का कर rhymes करवा है लोगपृती होना चाहता है इस पकार जो कभी होता है वह प्रत्य व्यठ्टी क्या आत्मा में दुष्ट प्रकृती का गलत प्रकृति का sexual desires के बीजर ओपन करता है कामुकता जगाता है उसको गलत मारगे पर चलने के लिए प्ररीद करता है तो दार्शनिक प्येटों को कविता के विरुद के विले ही शिकायत नहीं थी कि वह आत्मा के असादो अंश अथवा दूश टैंस का पोश्चान करती है बलकि उनका सबसे बड़ी शिकायत थी कि कविता हमारी वासनाओं को भड़काती है हमारी कामुकता को भड़काती है sexual desires को जगाती है और मनिश को अनियंत्रित बनाती है और आत्रां ब्रश्ट प्राड़ी का रूप देती है तो जैसे आप पुराने काब्राड़ डांस हो करें जो देखते होंगे पुरानी फिल्मों में काब्राड़ डांस होता था अभी बहुत होते हैं कभी असलेलता बहुत बढ़ गई है लगिन अभी पुराने आप गाने में देखेंगे जैसे पिया तू अब तू आजा इस टैप की गाने में तो इस टैप की जो चीजें हैं इसके वह बुरूद्ध हैं जब अच्छी कविता का काम हमारी वासनाओं को दूर कर्मन को निर्मल करना और संयमित होना चाहिए इनका कहना है जो अच्छी कविता, स्रीष्ट कविता का उद्देश क्या होना चाहिए हमारे मन से वासनाओं को दूर करे, हमारे मन को निर्मल और शुद्ध करे और हमें सयम के मारगा पर चलने के लिए बात दे करे चुकि काव्य ऐसी सक्ति से संबन होता है जो भली प्रकृति के विक्ति से घातक होती है अता प्लेटों कविता को अगरा है मानते हैं तो वास्त में वे ऐसी कविता को अगरा है मानते हैं जो हमारे भानों को भढ़काती है, जो हमारे डिजायर को जगाती है ऐसी कविता अगरा है मतब चाहे ट्रेश्ड़ी हो या कामेडी हो प्लेटू का अदर्स क्या था अच्छे मनेश का नियमाण करना है उनका मुख्य Mundi देश था एक से मनेश का नियमाण जो सूख दुख मुलक सभी प्रकार करें समेडों के DM पर निर्भर है मतरब जिसको अपने मन पर कंटोल है जो सुख हर दुख हर अपनी भावना पर पू़ितर से कंटोल कर सके और चूखि कविता इसके DM में बादाक है कविता के मादम से मारी भावनाएं संयमित नहीं होती बलकि भावनाएं भड़कती हैं और इसलिए प्लेटो कहते हैं कि यह अनुकरण इन मनोवेगों को फैलाता है सीचिता है और पुष्ट करता है जबकि हमको उन्हें सुखा देना चाहिए अर्था नश्ट कर देना चाहिए या उनको हमारा शासक बना कर इस्थाबित करता है जबकि उनको तो शाशित होना चाहिए तो उनका कहाना है, जो भी tragedy है, या पि जो भी comedy है, या पि जो भी poetry है, उसका उद्देश ही क्या होना चाहिए, हमारे मनोविकारों का दमन होना चाहिए, बेल कि लेकिन यह क्या करते हैं, यह हमारे मनोविकारों का भड़का देते हैं, इनके उपर हमको शासन करना चाहिए, ल इन्होंने दोनों का विर्ष जरूर किया है दर्षन और कावे का लगिन दोनों का पूरक के रूप में भी स्थापित किया है क्योंकि इन्होंने अपने दर्षन के मादिम से बताया है कि कविता का उद्देश क्या होना चाहिए लक्ष क्या होना चाहिए वस्तुता कविता दर दर्शन को चनोती देती है और दर्शनिक प्लेटों दर्शन से तुलना करते हुए कविता की अलोचना करते हैं। प्लेटों दर्शन दर्शन से तुलना करते हैं। जो नए पाश्चाति कावेशास्त्री तो भारती कावेशास्त्रों ने कई सिधान्तों के बीज खोजने के प्रयास किये और इसी तरह के प्रत्न करने वाले विद्वारों ने करुणा और तरास की दोहरी मिस्री तिस्तिती या विरेचन सिधान्त विरुधों के सामझे से का स सिधान्त आदी के बीज संकेत प्लेटों में पाएं जब कि सच बात यह है कि प्लेटों के चिंतन का महत्य कावे सिधान्तों के सुची बनाने में नहीं है बलकि इस बात में है कि प्लेटों कविता को लेकर बुनियादी प्रस्न उपस्थित करते हैं तो प्लेटों का जो चिं प्रसनिक विचारों के अधार पर इन ने जन्म लिया है लेकिन वास्ता में है प्लेटों का महत्ता इस बात में है कि वे कविता को लेकर कविता के दाइत्तों को लेकर नहितिकता को लेकर आदर्स को लेकर हमारे सामने एक चलेंड उपस्तित करते हैं बुनियादे प्रसन उप तो वे तारकिक्ता के आधार पर बुद्धी के आधार पर विचार करते हैं ना कि केवल भावु खोकर प्लेटों के चिंतन्त का परिवर्ती कावे चिंतन्त पर अनेक जगह प्रत्यक्च और परक्ष प्रभाव दिखाई देता है तो आज जब हम पाश्चात कावे चारत अत्वा भारती कावे चारत का ध्यान करते हैं तो हम पाते हैं कि बहुत सरे सिधानतों पर प्लेटों की चवी अत्वा प्रतिबीम हमको दिखाई परती है अनेक आशेपों और बाद व्यादों के किंज में रते हुए भी प्लेटों का नाम पश्चिमी आलोचना जगत में आज भी लेखनी है आज भी इनका अत्यंतर स्रद्धा और महत्तों के साथ इसमान किया जाता है और इसका प्रधान कारण तो यहा है कि उनके जो शिस्य हैं अरस्तु ने अरस्तु के कावे सिधान प्लेटो दारा कविता पर किये गए आशेपों का समा धान या उत्तर देने की मना इस्तिती से उपजिये हैं प्लेटों के बिना अरस्तु के चिंतन की कलपना और संभाव नहीं तो कठी नवस्य है इनके जो शिस्य हैं अरस्तु हैं इन्होंने अपने गुरू का पुरीतर से विरोध किया है और आज जो अरस्तु का हम जो सिधान परते हैं प्लेटों ने कवियों का गवरा यहता कर छिन दिया है कि कवी नकल्ची होता है और थात कवी अनुकरण करता है कवी के इस चिने हुए गवरा को प्लेटों के इसी से अरस्तु ने पस्चिमी काविशास्त्र में पुना इस्थापित किया है थब प्लेटों ने तो पुरा खारिज कर दिया था कवियों के महतों को उनके गवरा को पुरी तरह से नस्ट कर दिया था लेकिन उनके सी सी जो वरस्तू हैं उन्होंने कवियों के पुराने गवरा को वापस लोटाया संशेब में पस्चिम के कविता समंदी चिंतन के बाद व्यात के मुल में प्लेटों कहीं न कहीं अवज से रहे हैं आज भी पस्चिमी कावे जगत में जो चिंतन हो रहे हैं कावे उको लेकर उसमें कहीं ने कहीं हमको प्लेटों की छवी अथ्वा उनके विचारों के दर्शन अवज से दिखाई देते हैं अब प्लेटो की प्लगधी क्या है प्लेटो के देन क्या है उन्हेंने क्या क्या नहीं विचार क्या ने नया द्रिश्टी कोण दिया कावे समिच्छा जगत को अलोचना जगत को प्लेटो के कुछ महत्वपुन विचार इस प्रकार है कावे एहम कला के स्वरूप पहला है प्लेटो की द्रिष्टी में कला और साहित का प्रयोजन अर्थात उद्धे से अमुल उसकी सामाजिक उप्योगिता है उन्होंने कला को और साहित को सामाजिक उप्योगिता की द्रिष्टी से देखा कि वह समाज के लिए कितना उप्योगी है तो यह उनका दिश्ट कोन उपयोगिता वादी है इसके बाद अनुकरांट सिद्धान की उद्धाना का स्रे प्लेटो है अनुकरांट सिद्धान को जो उन्हें ने ब्यवस्थीत रूप प्रदान किया इसके जन्मदाता कोन है प्लेटो है इसके बाद प्लेटो इस्वरी प्रणा को कावे की रचना प्रक्रिया का निवारे साधन मानते हैं वित्पत्ति अभ्यास आधी का मत उनकी द्रिष्टे में नितान्त गौड है तो भारती कावे सास्त्र में प्रतिभा वित्पत्ति और अभ्यास ये तीन चीजे कावे की रचना प्रक्रिया के निवारे साधन है लेकिन प्लेटो ने सिर्फ किसको मातो दिया है इस्वरी प्रणा को उन्होंने मातो दिया है क्योंकि जो कभी होता है वह इस्वरी प्रणा के द्वारा कविता की रचना करता है इसे जो विद्पत्ति है, विद्पत्ति मतलब जो सास्त्र ग्यान, किताबों का अध्यान, और अभ्यास यह उनके दिश्ची कोण से को ज़्यादा महत्रपूर नहीं है, गौड है, विरेचन सिधान के संकेत भी उनके कत्रों में विद्यमान है, क्योंकि इन्होंने संगीत को कावि गयतना है, पौई टीक ज़स्टिस के सिधान के प्रतिष्ठता प्लेटो है, यह कोई अलगच चैप्तर है, बाद में चर्चा करेंगे, कावि गयतनी है, पौई। justice के जन्म दाता कौन है प्लेटो है और प्लेटो की तार्खीक प्रखरता मतला बहुत ही talented बहुत genius थे इनके जो तर्क थे इनकी जो बुद्धी थी बहुत ही प्रखर थी और इनकी अभिवेंजना express करने की करने की जो प्लेटो ने कभी को कहा गिया सिर्फ नकल चिये कभी क काम सिर्फ नुकराण करना है इस पकार उन्होंने कभी की भावना को उसकी कल्पना को महत्तों नहीं दिया वोला यह तो नकल कर रहे है नकल करना को असी बहुत कठीन बात है किसी चीट को नकल करना इस पकार उन्होंने क ये कुछ कर सकते हैं, ये तो नकल करते हैं, बस, नकल करना तो बिल्कुल दोयम दर्जे का काम है। लेकिन मा कलाकार की स्रीजनात्मकता को, कलाकार की मोडिकता को, Creativity को ये समज्ट नहीं पाए। प्रेटों ने कला को कला की दिष्टी से नहीं देखा। प्लेटो ने दर्सन और कावे के शासत विरोध की बात कही है जब कि दर्सन और कावेलोचन एक दूसरे के विरोधी नहीं पूराख है प्लेटो के शाथ से जो दर्सन और कावे हैं वे एक दूसरे के विरोधी होते हैं जब कि वास्तो में जो कला और दर्सन है वे एक दूसरे के पूराख होते हैं बलकि समय समय पर उन्हें ने जो भाशन दिया है जो समाध हुए हैं जैसे रिपब्लीक उगर जो किताबें लिखी हैं उनमें अशर के यह साब से उन्हें बार-बार इन चीज़ों का उलेक किया है तो वास्तों में यह समाधों के करण बार-बार इन चीज़ें रिपीट होगा तो मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लें साथ ही बेल आइकन को दबाना ना बुलें ताकि मेरे प्रत्यक वीडियो का ब्रेट्स आपको मिलते रहें साथ ही अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें धन्यवाद जय हिंजय भारत